अस्सलाम वालेकुम viewers, you are watching Hotspot. मैं आज आपके सामने आपके साथ एक और मज़े की वीडियो शेयर करूँगी और वो ये है how to use Microsoft Word 2010। ठीक है, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमें सब्सक्राइबर्स चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो इतनी इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो होती है तो आपको ज़रूर इसे सब्सक्राइब करना चाहिए, आगे शेयर भी करना चाहिए। हमारा कंटेंट भी बहुत अच्छा है आपकी एकेडमिक लाइफ के लिए, आपके एकेडमिक स्ट्रक्चर के लिए, आपकी एकेडमिक लाइफ में इतना हेल्पफुल हो सकती है हमारी वीडियोस। और इसके अलावा और आपके लिए वैसे भी लाइफ के लिए भी बहुत काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। ठीक है, मैंने आपको जब आज सिखाना है how to use Microsoft Word. ठीक है, सबसे पहले हम जाते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 में, लेटेस्ट वर्जन है। ठीक है, अब देखेंगे जब हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोल लिया, इसका पैनल आ गया है होम का, इंसर्ट पेज लिया और ये सब आता है। और इसमें और मज़ीद एडिटिंग देखें तो और मज़ीद बहुत सारी एडिटिंग आ जाती है और इसमें बहुत बहुत सारे ऑप्शंस हैं, टाइटल्स वगैरह हैं जिसमें आप अब हर एक चीज़ में नहीं जा सकते। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो मुझे ऐसा लगता है और जो मैं इस चीज़ फील्ड से गुजरी हुई हूँ कि जब एम एस वर्ड पे कुछ टाइप वगैरह करते हैं तो उसमें जो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है मैं सिर्फ उसके बारे में आपसे डिस्कस करूँगी, जो आपके लिए आगे फर्दर फ्यूचर लाइफ के लिए भी इंपॉर्टेंट होगी। सिर्फ उन्हीं को आप प्रेफर करें, सिर्फ उन्हीं चीज़ों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दें, उन्हीं चीज़ों को खोलें आप और उन्हीं चीज़ों को सीखें आप एम एस वर्ड में से। और चीज़ें इतना ज़रूरी नहीं है सीखना, वो बस इसमें ऐसे ही ऐड हैं और वो तकरीबन थोड़ी बहुत सेम ही होती हैं आपके रिलेटेड वर्क से जब एम एस वर्ड में करेंगे। बहुत ज़्यादा एडिटिंग है, इतना ज़्यादा समझाएंगे तो काफ़ी बोरिंग भी हो जाएगी वीडियो, लेकिन मैं सिर्फ वो समझाना है जो आपको सिर्फ एम एस वर्ड यूज़ करना है, थीसिस किस तरह बनाना है वो सब कुछ आना चाहिए। ठीक है, थीसिस वगैरह बनाना आपको मैं सिखाऊंगी। जब तक आप एम एस वर्ड नहीं सीखेंगे तो थीसिस भी नहीं आप सीख सकेंगे। ठीक है, पहले टाइपिंग करना सीखें, हर एक चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन होगी, फिर थीसिस आपको बनाना आपके लिए आसान होगा। फिर उससे रिलेटेड मैं बताऊंगी कि एम एस वर्ड को आप से किस तरह यूज़ कर सकते हैं, एम एस वर्ड पे थीसिस से रिलेटेड चीज़ें आप किस तरह एम एस वर्ड से यूज़ कर सकते हैं और फिर आप उसे थीसिस पे अपने ऐड कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे ये बार बार इस तरह ब्लिंक हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि यहीं से हमने स्टार्ट करना है। जैसे कि हमारा टॉपिक हो सकता है एजुकेशनल सिस्टम, ठीक है, educational system in private and public schools. अब ये ज़रूरी नहीं कि मैं यही टॉपिक लिख रही हूँ और मैं एकेडमिक लाइफ से ही आपको सिर्फ बताऊंगी, कोई आपकी एजुकेशनल लाइफ से सर टॉपिक होंगे, कोई भी टॉपिक हो सकता है। एम एस वर्ड पे आपने किसी को कोई लेटर, कवर लेटर, कोई सीवी वगैरह बनानी हो तो आप एम एस वर्ड का, का ही इस्तेमाल करते हैं। अगर आपने ऑनलाइन बैठना है, pen pencil copy copy pen से लिखने की बजाय जहाँ भी आप लिखते हैं तो आप इधर ही लिखते हैं। तो आपको मैं सिर्फ तरीका बताऊंगी कि आप किस चीज़ को बीच में, हेडिंग्स को बीच में लिख सकते हैं और सब हेडिंग्स को क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, बोल्ड, एडिटिंग, फ़ॉन्ट साइज़, वो सब मैं बताऊंगी। Educational system in private and public schools, ठीक है, in private and public schools, ठीक है, ये देखें, ठीक है, ये आ गया। कुछ ऐसा लग रहा है कि हमारा मेन टॉपिक ही यही है, तो काफ़ी ये ना सादा सा लग रहा है। तो इसे एडिट करते हैं, डबल टैप करेंगे अपने स्क्रीन को, मतलब कि कीबोर्ड्स के बिल्कुल नीचे लैपटॉप पे स्पेसर जो होता है जिसे अपने एरो को यहाँ से वहाँ इधर यूज़ करते हैं, एक बिल्कुल एक रेक्टेंगुलर शेप जो लैपटॉप यूज़ करते हैं उन्हें पता है कि किस तरह हमने लैपटॉप को यूज़ करना है, और जो कंप्यूटर होता है माउस वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। ये देखें, जब आपने इसे पूरा सिलेक्ट कर लिया इस चीज़ को, डबल टैप करके अपने स्पेसर पे ही जहाँ पे आप इसको एरो को चला रहे हैं, घुमा रहे हैं, उसी चीज़ को डबल टैप करेंगे। अब एक इसके नीचे बटन्स भी होते हैं, उन्हें ना दबाइएगा, सिर्फ ऐसे ही इसको ऐसे ही डबल टैप कीजिएगा तो आपका ये शो होने लग जाएगा, ठीक है। ये देखें, अब इसे बोल्ड करेंगे हम। अल्फ़ाबेट्स भी काफ़ी छोटे लेके मैं या तो ये पे यहाँ से लिख के इसको हम पहले सिलेक्ट करेंगे, इसे हमने बड़े लेटर्स में लिखना है क्योंकि आपका मेन हेडिंग है, तो आप इसका कैप्स लॉक चेंज कर देंगे। कैप्स लॉक को देते दबाएंगे अपने कीबोर्ड पे या आपके जो ये सब कुछ है, तो यहाँ पे लिखेंगे एजुकेशनल सिस्टम, देखो सब कुछ अल्फ़ाबेट बड़ा लिखा रहा है, ठीक है। Educational system in private and public schools, okay, ये हम लिखेंगे in private and public schools, okay, private and public schools, ठीक है। ये काफ़ी अल्फ़ाबेट बड़े हो गए और अब हम इसको दबाएंगे, ये बोल्ड करेंगे, बोल्ड हुआ हुआ है। और इसका हमेशा जो है टाइम्स न्यू रोमन रखे होंगे, एकेडमिक में ये यूज़ होता है। वैसे भी अगर आपने किसी भी चीज़ के लिए वर्ड पे कोई काम लिख रहे हैं तो आप टाइम्स न्यू रोमन का इस्तेमाल करें। ये देखें, इसे हम ज़्यादा और बढ़ेगा तो नीचे आ जाएगा, तो फोर्टीन पर रखते हैं और थोड़ा सा इसे कीबोर्ड पर टैब का बटन होगा तो इसे आप हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये चीज़ आपके बीच में आ जाएगी। मैं आपको ईजी तरीके से बता रही हूँ, इसमें भी होता है कि आपको किस तरह करना है। ये देखें, टाइटल लगाएंगे तो लाइंस वगैरह आ जाएंगी, हमें ये सब नहीं चाहिए, ठीक है। ये मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ कि जो आप चीज़ें सीख सकते हैं जिससे इन इनमें जाने की तो ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ मुझे लगता है ज़रूरी है बतानी तो मैं सिर्फ वही बताती हूँ आपको। अब हम एंटर करके नीचे आएंगे और थोड़ा सा बैक स्पेस करके इधर शुरू में आ जाएंगे। जब शुरू में आएंगे तो यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, प्राइवेट स्कूल्स यहाँ पे हम लिखेंगे। पहले इसे हम कैप्स लॉक, पहले हम इससे लिखेंगे कैप्स लॉक दबा के हम बड़ा लिखेंगे, फिर दोबारा कैप्स लॉक दबा के प्राइवेट लिखेंगे, छोटा लिखेंगे। इसका फॉन्ट साइज चेंज करना होता है। इसी तरीके से बता रही हूँ, यहाँ से भी हो सकता है, ये जो इन सब चीज़ों में लिखा हुआ है इसमें तो कलर वगैरह हो जाता है। ये देखें इस तरह आ जाता है, इस तरह, और ये मज़ीद ऐसा भी लिखा जा सकता है। लेकिन जो सबसे क्लासी लगता है मैं वो बता रही हूँ, प्राइवेट schools are privately organised okay मैं बहुत लंबा भी लिख के आपको सारा बता सकती हूँ, लेकिन अब इतना आपको सिर्फ चीज़ें बतानी है जो ज़रूरी हैं। Private schools are privately organised privately organised ठीक है। यहाँ पे फुल स्टॉप डालेंगे। कीबोर्ड के नीचे एम है, उसके साइड पे आपके ग्रेटर और लेसर है, और उसके नीचे कॉमाज और डॉट हैं। ये डॉट दबाएंगे डॉट आ जाएगा, इसे अनबोल्ड कर देते हैं हम, ठीक है। और ये देखें ये प्राइवेट स्कूल से अगर हम देखें, हमने ये education system private and public school के बारे में बताया, पर थोड़ा सा इसके बारे में लिखते हैं। एजुकेशन सिस्टम या प्राइवेट पब्लिक स्कूल्स के हवाले से कुछ लिख देते हैं, फिर हम हेडिंग देते हैं प्राइवेट स्कूल, फिर हेडिंग देते हैं पब्लिक स्कूल सिस्टम। मैं लिखूंगी, टाइम कम है, उनका हम थोड़ा सा आपको सिर्फ बताऊंगी। तो आप ज़रा यहाँ पे दोबारा जाके एंटर करेंगे तो आप यहाँ अपनी क्या करेंगे, हेडिंग दे सकेंगे प्राइवेट स्कूल्स की, ठीक है। कैप्स लॉक चेंज करते रहना साथ साथ दबा दबा के, प्राइवेट स्कूल्स, ठीक है, ये हो जाएगा। शिफ्ट दबा के आप इसको दबाएंगे तो ये इस तरह से कीबोर्ड में ये आपके इस तरह के ऊपर के कोलोन साइन होते हैं और ऊपर डॉट और नीचे कॉमा होता है, तो शिफ्ट दबा के आप ये करेंगे तो ये निशान आ जाएंगे, ठीक है। प्राइवेट स्कूल्स हो गया। हालांकि अगर ऐसे दबाएंगे बिना शिफ्ट के तो ये ऊपर डॉट और नीचे कॉमा आएगा, फिर बैक स्पेस करके शिफ्ट दबा के ये करेंगे तो ये सही आएगा। प्राइवेट स्कूल्स की हेडिंग आ जाएगी इस तरह, और ये नीचे में लिखा। मैं बहुत ईजी तरीके से समझा रही हूँ, सबके बहुत तरीके भी होते हैं कि किस तरह आपको लिखना है, किस तरह जाना है, जिस तरह के ये इसमें है। अगर आपने इस चीज़ को सिलेक्ट किया होता तो ये खुद ब खुद अगर आप इसका इस्तेमाल करते तो आप बीच में आ जाते हैं, साइड पे आ जाते हैं। ये मैं आपको अभी बताती हूँ, ठीक है। ये लिख लिया हमने, ये प्राइवेट स्कूल्स की हेडिंग दी थी। अब इधर ही हम देंगे पब्लिक स्कूल्स। ये देखें ये हो गया हमारा पब्लिक स्कूल्स। इसे भी बोल्ड कर दें क्योंकि इसकी हेडिंग है ये। नीचे आएंगे, अब इसके बारे में हम लिखेंगे public schools are organized are organized are organized by government, ठीक है। इसे अनबोल्ड कर देते हैं क्योंकि हेडिंग नहीं है, ये हम लिख रहे हैं, ठीक है। ये हो जाएगा। ये कितना अच्छा है, आपको इस तरीके से बताया, ये सारा आपने इस तरह इस तरह कर लेना। ये हो गया सारा। अब देखें ज़रा इस पर हम गौर करते हैं। मैं आपको एक ही जगह पे बता दिया कि अगर हेडिंग वगैरह देनी है तो किस तरह देंगे, ठीक है। अगर वही अगर आपने ये करना हो, यहाँ पे वन लिखना हो तो वन डाल के डॉट डालें और इस तरह हो जाएगा। स्पेस ना ही दें, वन दबा के डॉट दबाएं तो ये प्राइवेट स्कूल लिखा आएगा। अगर स्पेस देंगे तो ये इस तरह हो जाएगा।
ठीक है। अगर स्पेस देंगे तो थोड़ी सी चीज़ आगे हो जाएगी, ठीक है। इसको भी आगे का टैब दबा के और बीच में आ जाएगा। और इसमें इसको भी हम टू लिखेंगे, डॉट करेंगे, स्पेस देंगे तो ये भी इधर आ जाएगा बीच में, क्योंकि ये थोड़ा सा बीच में होगा, क्योंकि उन्हें पता है वर्ड वालों को कि किस तरह हमने एम एस वर्ड को पता है किस तरह हमने ऑर्गेनाइज करना है चीज़ को। देखें ये चीज़ आपकी इस तरह आ जाएगी, टू भी लिखा आएगा, थोड़ी सी स्पेस भी होगी और चीज़ बीच में भी आ जाएगी, ठीक है। ये देखें इस तरह नंबरिंग भी देनी हो तो ये हो जाएगा, ए डालना हो बी डालना हो ये सब हो जाएगा, three point two point one लिखना हो इस तरह भी ये हो जाएगा, ठीक है। अब मैं ज़रा फटाफट आपको ज़रा इसके बारे में बता दूँ। ये इस तरह करेंगे तो आई, आई इसमें हो जाएगा, टेढ़ा हो जाएगा ज़रा थोड़ा सा इटैलिक कंट्रोल प्लस आई में करेंगे। वैसे हेडिंग्स को तो इतना ना ही करें, सब हेडिंग्स को कर सकते हैं अगर आपने थोड़ा सा ज़रा दिखाना है। ये देखें it looks better ना, ये देखें अंडरलाइन देनी है तो अंडरलाइन भी हो जाएगी, इसमें भी अंडरलाइन हो जाएगी। ये देखें अच्छा लग रहा है। बीच में आना है तो ये बीच में आ जाएगा, इसको भी अगर बीच में लाना है तो सॉरी ये बीच में आ जाएगा, इस तरह हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरह सब कुछ आप यूज़ कर सकते हैं चीज़ों को। हाँ जी, तो हम इधर थे, ये मैंने आपको बताया, तो ऑलरेडी बीच में टैब से जा सकते हैं, इस तरह भी जा सकते हैं एडिट करके, बहुत से तरीके सब कुछ ऊपर भी हो सकते हैं, मैं आपको इसी तरीके से बता रही हूँ। ये हमने फ़ॉन्ट साइज़ भी है, इन सब के फ़ॉन्ट साइज़ भी सेम के साथ साथ सेम करते जाइएगा, हेडिंग्स के अंदर जो लिखा हुआ उसको भी ज़रा छोटा, ठीक है, ये हो जाता है। ये और मज़ीद बड़ा होता जाएगा चीज़ आपकी अल्फ़ाबेट वगैरह। अगर आपने फ़ॉन्ट वगैरह यहाँ से सिलेक्ट नहीं करे तो यहाँ से बड़ा होता जाएगा, देखिए फ़ॉन्ट भी साथ चेंज हो रहा है। इस तरह करेंगे तो आपका नॉर्मल हालत में आ जाएगा जिस तरह पहले था फोर्टीन में, ठीक है। ये देखेंगे साइड पे जा रहा है थोड़ा सा, मतलब कि सब कुछ तकरीबन वही सेम चीज़ें ही हैं, बहुत से तरीक़ों से है। अब ज़रा बात करें टेक्स्ट हाईलाइट कलर की, <clears throat> मतलब कि आपने जो चीज़ लिखी हुई है उसके जिस जिस जगह पे आपने वो चीज़ लिखी हुई है उसके आसपास की जगह को ज़रा थोड़ा सा प्रोमिनेंट करने के लिए हो सके तो लाइट कलर का इस्तेमाल करें, ये कर लें। और इसके अलावा जो चीज़ आपने लिखी हुई है वो आप देख सकते हैं वो इस कलर में आएंगी, ठीक है। ये देखते हैं, ये देखें, ये देखें, जो चीज़ आपने जिसमें लिखी हुई है वो इसमें आती जाएगी, ठीक है। ये वाले ब्लू में कर दें क्योंकि डार्क नीचे की जब बैकग्राउंड लाइट है तो अंदर आप इसको ज़रा डार्क का इस्तेमाल करें, ठीक है। समझ आ गया होगा तो क्या बना सबको ये इस तरह ऐसे, ये देखें इसको डबल टैप करके इस तरह बिल्कुल आप एरो को नीचे लेंगे तो चीज़ सेलेक्ट होती जाएगी। और अगर आपने डबल स्पेसिंग करनी हो, डिलीट करना हो या कुछ भी करना हो, सबको बोल्ड करना हो तो एक ही बारी पे सबको सेलेक्ट करके आप कर सकते हैं, ठीक है।
ये कलरिंग वगैरह की मैं बता रही हूँ, जहाँ भी आपको ज़रूरत हो कि इधर हमने कलरिंग करनी है, वो आप अपनी मर्ज़ी से जैसा कर कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस कर रही हूँ, आपको थोड़ा सा बहुत थोड़ा बहुत बता रही हूँ, ठीक है। अच्छा चलिए ठीक है, आपको ये समझ आ गया, ये सब भी वही था, ठीक है। अच्छा ये अब ये देखें, ये जो लाइंस वगैरह होती हैं ना, ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं आप, कैसी चाहिए आपको नीचे अंडरलाइन, ठीक है, ये इसमें आ जाता है। अगर आप कोई चीज़ अगर मैथ करवा रहे हैं या फिर आगे एक्स लिख रहे हैं, ऐसा वैसा कुछ लिख रहे हैं, ये भी लिख रहे हैं, तो अगर आपने जैसे कि अगर आपने एक्स लिखा है, जैसे यहाँ हम यहाँ बताते हैं आपको, एंटर करके नीचे यहाँ हमने डाला एक्स, कैप्स लॉक करके बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। ये एक्स है, इसके ऊपर अगर या नीचे कुछ डालना है, स्क्वायर डालना है, ऊपर डालना है, तो ये ऊपर खुद ब खुद शो होगा, यहाँ डाल सकेंगे आप टू, ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये एक्स है, इसके नीचे आए तो ये आ जाएगा टू, ठीक है, ये इस तरह आ जाएगा आपका। और अगर आपने ऊपर जाना हो, ऊपर जाना हो तो ये ऊपर आपका जो भी आपने ऊपर एक्स सेवन हुआ तो ये इस तरह ऊपर सेवन लिखा आने लग जाएगा आपका, ठीक है। फ़ॉन्ट का भी ध्यान रखिएगा ये सारा इसमें, ये सब कुछ वही आ जाता है, कलर्स वगैरह कि किस तरह के आपको अल्फ़ाबेट्स वगैरह चाहिए, ये इतना ज़रूरी नहीं है जानना, जो ज़्यादा ज़रूरी है मैं आपको सिर्फ वो इतना बता रही हूँ, ठीक है। ये बता दिया, ज़्यादा डिक्रीज़ होते जाएंगे वर्ड्स वगैरह। ये एक एक जगह पे जब इन सबको आप सेट कर देंगे तो आप उस तरह लिखते जाएंगे, लेकिन मैंने इजी तरीके से आपको बताया है, ठीक है। और ये ये बुलेट्स का इस्तेमाल होता है, डॉट्स वगैरह के, मतलब कि अगर नंबर वन नंबर टू नहीं लिखना तो आप इसकी जगह ये डाल दें, तो इन्हें बुलेट्स कहते हैं, ठीक है। टिक करना हो या ये करना हो, ये इन चीज़ों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा ये इस तरह के, जैसे कि मतलब कि मैंने आपको इस तरह बताई ना वन टू थ्री इस तरह करके, इसको अगर आप एक बारी पर सेट कर देंगे कि हाँ अगर हमने हेडिंग्स इस तरह देना शुरू करनी है, तो आप ये देखें, ये वन देखें, यहाँ कुछ भी अपना लिखना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है, मैं बताती हूँ आपको। ये देखें, यहाँ गए थे हम, यहाँ से तो हमने वो किया था ना बुलेट्स का इस्तेमाल, डॉट्स वगैरह का। अब नंबरिंग देखें किस स्टाइल में देना चाह रहे हैं, ए बी सी या इस तरह वन टू रोमन में, इस तरह इस तरह। तो ये इस तरह आपका, ये देखें आपने यहाँ आपका वन लिखा आ गया रोमन नंबर्स में, और आपने यहाँ लिखना हो प्राइवेट स्कूल्स लिखना हो, ये इस तरह आएगा। फिर आप हेडिंग देंगे तो टू खुद ब खुद लिखा आने लग जाएगा एंटर करके। यहाँ प्राइवेट पब्लिक स्कूल्स लिखेंगे इस तरह, ये देखें, फिर करेंगे तो नंबर थ्री आने लग जाएगा इस तरह, ठीक है।
यहाँ पे आप भी कुछ लिख सकते हैं, स्कूल्स वगैरह लिख लिया अगर आपने, फ़ॉन्ट साइज़ वगैरह देख लीजिए नंबर फोर, इस तरह आप ये कर करके कर सकते हैं। अगर आप इस तरह नहीं करना चाह रहे तो आप इस तरह डायरेक्ट सेलेक्ट करके जितना करना है कर सकते हैं। ये भी कुछ स्टाइल्स हैं इस तरह के, लेकिन ये तो वैसे कम ही यूज़ होते हैं, मैंने आपको इस तरह बता दिया। लेकिन ओके, और ये बीच में आना, लास्ट में जाना, सबसे लास्ट में चले जाना, ये वो है तो हम टैप करके भी जा सकते हैं। और ये होती है कि हमेशा टू पॉइंट ज़ीरो पर डबल अपनी ये डबल स्पेसिंग करना ज़रूरी है। इस तरह सबको दबा के पूरे एरो को नीचे लाएँ और यहाँ पे जाएँ आप लोग, इसमें इसमें क्या लिखा होता है आपको नज़र आएगा, लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग, इसे टू पे सिलेक्ट करें तो स्पेसिंग आना शुरू हो जाएगी, उनके स्पेस रखना ज़रूरी होता है और इसे दोबारा एडिट करने की ज़रूरत नहीं है। या आपका थीसिस में जब एंड में यूज़ होता है तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको और डिफाइन करूँगी, ठीक है। ये सब कुछ वही है जो मैंने आपको बताया, कलर्स वगैरह आ जाते हैं इसमें, ठीक है। और ये सब कुछ भी वही होता है मैंने आपको जो बताया, इनको भी उन्हीं चीज़ों से हम यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब हम चलते हैं इसी के अंदर, ये वाला पैलेट हो गया हमारा होम वाला। इससे अगर आप जैसे कि अगर आपने कोई चीज़ अंडू रीडू का इस्तेमाल है, इससे आप जाके अंडू कर दें, ये हो जाएगा। दोबारा वापस लाना रीडू तो वो चीज़ आपकी दोबारा उसी हालत में आ जाएगी, ठीक है। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब आगे है हमारी इंसर्ट, इंसर्ट के ऑप्शन में जाते हैं। फिर आगे पेज लेआउट भी आता है आपका, रेफरेंसेस, मेलिंग्स, रिव्यू, व्यू, ये सब आता है आपका, ठीक है। ओके, सो हम हम चलते हैं एडिटिंग की थोड़ी बहुत तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ, आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं, पूरा सिलेक्ट करके यहाँ पे ऑप्शन आएगा इस तरह साइड पे, यहाँ से आप इसे कट, कॉपी, ये कट कर सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। अभी कुछ लिखा हुआ नहीं है तो कट में आ जाएगा, ठीक है। अब हम जाते हैं इंसर्ट में। अब जो इंसर्ट है ना, इसमें थोड़े से ना पेजेस वगैरह आने लग जाते हैं कि ये देखें, ये इस तरह की चीज़ें हैं, ये आपकी है कवर पेज में। ये कुछ ज़्यादा आर्टिफिशियल लगता है, अगर आपने खुद ये किया हो तो वो ज़्यादा अच्छा है। अगर एक पेज आप ऐसे ही छोड़ना चाहते हैं अपने वर्ड को, ज़रूर एंटर किए बगैर, ये देखें ये आपने पूरा एक पेज ऐसे ही छोड़ दिया, आप ये एंटर कर करके सेकंड पेज पे जा सकते हैं। देखिए पेज नंबर टू आ गया, ये आपके ब्लैंक पेज से होगा। पेज ब्रेक भी हो सकता है, ये देखें जैसे कि ये देखें इस तरह आप फ़ौरन थर्ड पेज पे आ जाएंगे। पेज ब्रेक दे देके अगर आप किसी भी पेज पे जाना है, फोर या फिफ्थ पेजेस पे, अगर आप चाहते हैं कि आपने पेज वन पे लिख लिया है, पेज टू थ्री पे थोड़ी सी स्पेस ना अभी नहीं लिखना चाह रही, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो फिर आप पेज नंबर थ्री पे डायरेक्ट पेज ब्रेक करके जा सकते हैं। ज़रूर एंटर कर, अगर आप एंटर करके जाएंगे तो page number two, page number three पे आप आ जाएंगे आसानी से, ठीक है। ये समझ आ गया होगा आपको पे ये सब कुछ। आगे टेबल्स हैं, टेबल्स खुद भी ड्रॉ होते हैं। और देखें ऐसा करते हैं, इधर सबसे फर्स्ट पे आ जाते हैं। अब हम ये देखें यहाँ पे, यहाँ पे टेबल्स जो हैं ये देखें, ये सिलेक्ट करने हैं।
ये थोड़ा सा आगे जाएंगे तो और लाइंस आएंगी, ये जाएंगे और लाइंस आएंगी, इस तरह हो जाएगा। इतना सेलेक्ट करेंगे तो लाइंस वगैरह आपने खुद ड्रॉ करना हो, इंसर्ट टेबल वगैरह, ड्रॉ टेबल, इंसर्ट टेबल भी हो जाता है वैसे, कि आपको कितने लिहाज से कितनी कॉलम्स चाहिए, कितने रोज चाहिए, उस तरह भी यह हो जाएगा वैसे, ठीक है। ये देखें वो सब कुछ आ, आ जाएगा। अगर खुद ड्रॉ करना चाहते हैं तो देखें आप इसे ड्रॉ करते हैं, देखें ये पेंसिल आ गई हमारे पास, या हमने दोबारा टेबल्स में जाएंगे, थोड़ा थोड़ा ये बैक हो जाता है। ड्रॉ टेबल में जाएंगे अब हम और इसको आप दबाएंगे, देखें ये इतना आपका बन गया, ठीक है। यहाँ पे आपने लाइन लगाई, यहाँ पे एक लाइन लगाई, यहाँ पे लाइन लगाई, यहाँ पे लाइन लगाई, जितनी जितनी स्पेस से चाहिए उतनी उतनी, ठीक है। यहाँ से बैक भी जा सकते हैं, गलत बन गया हो, और यहाँ नीचे आई, ठीक है, ये हो गया। इस तरह सीधी लाइन लगाई, बॉक्सेस खुद ब खुद एडजस्ट होते जाएंगे, आपके सिर्फ रोज एंड कॉलम्स का होना सही है, ठीक है। ये देखेंगे इस तरह तो जाएगा, जो नंबर्स लिखने इंग्लिश में जो लिखना है वो लिख सकते हैं आप, इधर स्पेस दे दे के एंटर कर करके फॉन्ट साइज का ध्यान रखते रखते, ठीक है। ये देखें किसी भी कलर को, किसी भी बॉक्स को आप कलर कर सकते हैं, वो शेडिंग कर सकते हैं, इसे इरेज कर सकते हैं। ये देखें इरेजर से ये सारा आपका इरेज होता जाएगा। ये देखें ये आपका इरेज होता जाएगा यहाँ से, ठीक है। ड्रॉ टेबल करना हो दोबारा ड्रॉ टेबल हो जाएगा यहाँ पे। अगर आप चाह रहे हैं कि अभी इतना शोर नहीं है आप इसे रेज करना, तो इसे आप हल्का हल्का भी रे रेज कर सकते हैं कि मतलब कि हमें पता चले कि हमने यहाँ पे लाइंस पुट करनी है, ठीक है। ये देखें, ओके। और ये ज़रा देखें आप, ये देखें पेन का कलर वगैरह भी आ जाता है। अगर MS Word को लग रहा है कि एडजस्टेबल है तो ये कलर्स यहाँ पे मतलब कि ये पूरा कलर इसमें आना शुरू हो जाएगा आपका। जिस कलर में आप टेबल बनाना चाहते हैं तो ये पेन कलर हो जाएगा। थोड़ी बहुत एडिटिंग है कितना चाहिए, ये बॉर्डर्स वगैरह हैं, ये इतना ज़्यादा एडिटिंग में जाने की ज़रूरत नहीं है, जितना हो बस MS Word में ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ देखी जाती है कि कितना अच्छा आपने लिखा है, कितनी इन्फॉर्मेटिव चीज़ आपने उसमें लिखी है, ठीक है। ये हमारी इंसर्ट की थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन, इंसर्ट में हम थे, टेबल टूल्स में डिज़ाइन में थे, लेआउट में ये देखें लेआउट की भी काफ़ी इंफॉर्मेशन है इसमें, फॉर्मूलाज वगैरह लगा सकते हैं आप लोग। ये देखें ये सब कुछ है, कन्वर्ट टू टेक्स्ट, ये सब कुछ तकरीबन थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज़ होती हैं सब चीज़ों में। स्प्लिट सेल्स कर सकते हैं, स्प्लिट टेबल्स भी कर सकते हैं अगर आपको जो चीज़ लग रही है उस चीज़ को सिलेक्ट करते हुए, ठीक है। स्प्लिट सेल्स मतलब कि रोज हो जाएंगे, कॉलम्स भी हो जाएंगे आपके। ये देखें इस तरह। दोबारा से इंसर्ट में जाते हैं। ये थोड़ा सा आपका स्प्लिट में हुआ था, पेज ब्रेक में थे हम। दोबारा से बैक जाके अंडू रीडू करके हम देख सकते हैं। ये देखें, ये डिज़ाइन लेआउट में थे। आपको कोई भी टेबल करो कहीं भी एडजस्ट करने कर सकते हैं। काफ़ी ये डीप एडिटिंग है, हो सके तो फर्स्ट टाइम में सही बनाएगा, कोई मुश्किल लगे तो दोबारा से उस चीज़ को रेस करके सही से बना लें। और इसमें आप इंसर्ट अबव के अगर आपको कोई रो या कॉलम इंसर्ट बिलो चाहिए तो वो ऐड हो जाएगी यहाँ पे। मतलब कि जैसे इस साइड पे हमने ये कर लिया, अब हम जाते हैं इंसर्ट पे, बैक जाते हैं। हाँ जी, ये देखें लेआउट में कोई इंसर्ट अबव करना है तो कोई भी ऐसी चीज़ इंसर्ट हो जाएगी। इंसर्ट बिलो सबसे नीचे करना है, इंसर्ट लेफ्ट, ये देखिए इंसर्ट राइट। तो इस तरह ढेर सारे रोज एंड कॉलम्स बनते जाएंगे इजीली। अगर आप ऐसे करना चाह रहे हैं तो उस तरह भी सही है। ये देखें, ये आपको इसका समझ आ गया। अगर डिलीट करना होगा तो पूरा का पूरा डिलीट भी कर सकते हैं आप। यहाँ से कट पूरा सेलेक्ट करके भी, जब सेलेक्ट हुआ हुआ हो तो प्रेस करें अपने स्पेसर को, आपसे वहाँ से डिलीट कर सकते हैं। ये मर्ज सेल स्प्लिट सेल्स में ये देखें स्प्लिट्स में इस तरह होगा, मर्ज सेल्स में ये देखें इस तरह हो जाएगा। स्प्लिट सेल्स में आपको एडिट करके थोड़ा सा रखना होगा और स्प्लिट टेबल भी स्प्लिट हो जाएगा, ठीक है। ये इस तरह होगा आपका। ये ये सब कुछ डीप है, हालांकि सब कुछ वही है जो हमने आपको मैंने एडिटिंग में सिखाया है आप किस तरह टेबल ड्रॉ करते हैं इंसर्ट वगैरह में। ये देखें ये हाइट कितनी रखनी है, कितना रखना है, ये सब कुछ अगर आपको खुद अपने अंदाज़ा नहीं है तो ये बिल्कुल इक्वली आपका उस लिहाज से वैसे खुद सेट हुआ हुआ है तो ये इसका मतलब यही है कि उस लिहाज से इतना ही सेट होगा ये। फिर ये आप देख लीजिएगा हाइट और विड्थ कितनी चाहिए आपको, ठीक है। ये सब कुछ हो जाएगा और ये भी डीप में आ जाता है, ठीक है। ये हमारी थी लेआउट में थे हम, ये अब डिज़ाइन में वही सब कुछ मैंने बताया। ये देखें इस तरह कलर में होता जाएगा। ये प्रिंट के फॉर्म में अगर आपने लाना होगा तो आप कलर प्रिंट करवाएंगे, फिर ये कलर में सारा सब कुछ आपका आएगा, ठीक है। अच्छा, ये इंसर्ट हो गया। पेज लेआउट में चलते हैं अब हम। ये देखें इसमें भी कलर्स हैं, इतनी ज़्यादा डीप एडिटिंग वगैरह में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये सब कुछ चीज़ें जो हैं, ये सब कुछ वही तकरीबन है जो हमने उनके तभी ये चीज़ें लास्ट में आई हुई हैं। और वैसे तो हमने सबको आपको एडिट वगैरह सिखा दिया मैंने। ये सब कुछ इतना ज़रूरी नहीं है ये आपका जानने के लिए। जितना जो ज़रूरी था मैंने आपको वो सिखाया है। ट्रांसलेट करना हो किसी चीज़ को तो आप स्पेसिफिकली लिख सकते हैं नीचे कि आप इसको एक चीज़ को ट्रांसलेट करके भी देख सकते हैं अगर आपको चीज़ समझ नहीं आ रही, लेकिन ये सिर्फ ऑनलाइन में होगा। ठीक है, ये देखें, ये सब कुछ इस तरह हो जाता है। व्यू में देखते हैं, ये भी तकरीबन वही इन्फॉर्मेशन होती है, इतनी ख़ास इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। मेरे ख्याल से तकरीबन आपको समझ आ गया होगा how to use MS Word. हो सके तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मैं आपको मज़ीद इन सब के बारे में बताऊंगी with related to thesis. Thesis को रिलेट करते हुए MS Word को यूज़ करना सिखाऊंगी, लेकिन पहले हम थीसिस MS Word से आपने सीख लिया थोड़ा बहुत, अब टाइप करेंगे MS Word पे आप थीसिस अपना सारा। अब जब थीसिस में इस चीज़ की ज़रूरत होगी, अगर आपको लगेगा कि हाँ ये ज़रूरत है, तो मैं आपको थीसिस से रिलेट करते हुए MS Word का बताऊंगी कि किस तरह यूज़ करना है। ठीक है, एक हमारी एक अगली वीडियो इसी पे बेस करेगी। चलें ठीक है, thank आपको, मुझे यकीन आपको समझ आ गया होगा। हो सके हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।